नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याइना नियूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ छवी आईए रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर पंचकुला के सेक्टर 25 में कार चालक ने एक 8 साल के बच्चे पर कार चड़ा दी घैल बच्चे की करीब 4 घंटे बाद अस्पताल में मौत हो गई, मौत की सूचना मिलते ही परिजनों ने चालक को घेर कर उसे मारने की कोशिश की, गुस्से में परिजनों ने गाड़ी का शीशा तोड़ दिया, सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और घरवालों क का काम चल रहा है, वहां पर देहारी मज़दूरी करते हैं, वहीं जुग्गी डाल कर रहते हैं, मतक पवन पार्किंग में अन्ने बच्चों के साथ बैठा था, उसी दौरान का चालक ने बच्चे पर कार चड़ा दी, मौके पर मौजूद लोगों ने चालक को घेर लिया, इसके बाद चालक परिजनों के साथ उपचार के लिए पवन को सेक्टर 26 के एक प्राईवेट aspeestar में ले गया, राटने को पच्चार के बाद चालक बच्चे को लेकर सेक्टर 6 aspe 먼 में, शाम करीब 6 बचे पहुँचा, डॉक्टर ने बच्चे का उपच्चार किया, राध जाय लेक सुबारा की टीम मौके पर पहुंची और किसी तरह परिजनों को शांत कराया घटना की जानकारी सेक्टर 25 पुलिस चौकी को दी गई सुचना पाने के कुछ देर बाद जांच अधिकारी सेक्टर 6 नाखरिक अस्पताल पहुंचे और परिजनों से पूछताच की उसके बाद पुलिस कर्मियों ने कार को अपने कबजे में ले लिया फिलाल पुलिस आगामी जांच में जुटी है और शेफ को पोस्मॉटम के लिए सेक्टर 6 के नाखरिक अस्पताल की मोचुरी में रखवा दिया है पंचकुला से हमारे समवाद गाता कपिल नाखपाल के रेपोर्ट इसस्ट 211-212 तो वही है चुकी में रहते हैं और इक अलड़का वहां बजरी वेवाद के रहा दा तो करीव साथे चार बजे के आसपास एक गाड़ी आई पची सेक्टर मार्केडी तरसे और स्पीड में थी गाड़ी और बजरी के पंचड़गी हो और ये बच्चा उसकी च्पेड में आ गया है तो इसके हॉस्पीटल में कल देतों गिरी तो राती है मुगदमा दजी करती है इसका बाकि आज इसका फोर्समा नगला रहे है सर कार सवार को गिरफतर कर लिया है कार सवार तो अभी तब तो कारी है तो कार को कपजे में ले लिया है तो सर क्या नाम है बच्चे गा और कितनी होगा रहे है तो माता पिता मजुदूरी का काम करते है है हमारे फेस्बुक पेज को लाइक फॉलो और शेयर करे साथ ही यू